नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में बड़ा अपडेट राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड, ANM, GNM, CHO, संगणक कृषि पर्यवेक्षक और जूनियर अकाउंटेंट, छह भर्तियों के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर बोर्ड ने हाथ खड़े कर दिए हैं। जी हां दोस्तों, वही राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जो कुछ दिन पहले तक कहा करता था कि वो जल्द ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट्स को क्लियर कर देगा, लेकिन राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने बेरोजगार युवाओं को एक तरीके से उनके सामने हाथ खड़े कर दिए हैं और कह दिया है कि वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने की स्थिति में नहीं है। तो दोस्तों, आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं किस तरीके से भर्ती एजेंसीज काम करती हैं। ANM, GNM, CHO तीन ये चिकित्सा विभाग की भर्तियां हैं, दस हज़ार से ज़्यादा इनमें अभ्यर्थी हैं, बीस हज़ार की संख्या है। और जो संगणक कृषि पर्यवेक्षक और जूनियर अकाउंटेंट, अगर इनको भी जोड़ लें तो इनमें भी बीस हज़ार की संख्या, यानी कि कुल चालीस हज़ार से ज़्यादा अभ्यर्थी इंतज़ार कर रहे हैं कि उनके डॉक्यूमेंट कब वेरीफाई होंगी, कब उनका एक गुना का रिजल्ट आएगा, कब उन्हें नौकरी मिलेगी। लेकिन इन सपनों को कहीं ना कहीं आगे किया जा रहा भर्ती एजेंसी के द्वारा। दोस्तों, पूरी खबर क्या वो आप लोग देख लो और उसके बाद खुद तय कर लीजिए कि किस तरीके से बोर्ड ने एक महीना घुमाने के बाद और अब वास्तविक बात बताई है कि वो क्या करना चाह रहा है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर के। दोस्तों, ये राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष जी हैं आलोक राज, मेजर जनरल आलोक राज, उनका ट्वीट है, कह रहे हैं आपका सवाल सब भर्तियों की डीवी कब होगी, यानी कि सबसे मतलब GNM, ANM, CHO, agri supervisor और JRA और कंप्यूटर, ठीक है, यानी जूनियर अकाउंटेंट और कंप्यूटर यानी संगणक। चालीस हज़ार कैंडिडेट्स की डीवी करने में बोर्ड्स को नौ से दस महीने लगेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों, नौ से दस महीने लगेंगे। ये राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष साहब कह रहे हैं कि आप लोगों को बता दूं कि भाई संसाधनों की कमी है, बोर्ड की जिम्मेदारी है डीवी भी, लेकिन संसाधनों की कमी है। अब संसाधन दोस्तों, ये तो देखिए राज्य सरकार का काम है संसाधन जुटाना और संसाधनों के लिए लिखना राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का काम है। तो चालीस हज़ार लोगों की डीवी है दोस्तों, उसमें बोर्ड अध्यक्ष कह रहे हैं कि नौ से दस महीने लगेंगे। अब दोस्तों ये तो तय बात मान के चलिए, नौ दस महीने भी आप लोग नहीं चलें तो कम से कम हर एक चालीस हज़ार कैंडिडेट्स की डीवी में अगर आप लोग माने तो पाँच महीने तो कम से कम, छः महीने तो कम से कम चाहिए अगर बोर्ड खुद से अगर वेरिफिकेशन कराता है। लेकिन कर्मचारी चयन बोर्ड कह रहा है कि नौ से दस महीने लगेंगे। बाकी जो एग्जाम्स अब हो रहे हैं उनका तो नंबर उसके बाद पड़ेगा। ये भी सही बात है कि भाई पहले इनके तो वेरिफिकेशन हो सकते हैं। अब जो एग्जाम्स हुए हैं, जैसे जून के महीने में इन्होंने कराया आंगनवाड़ी पर्यवेक्षक वाला, अभी महिला पर्यवेक्षक का हुआ है, इनके रिजल्ट्स भी निकालने हैं, फिर इनका भी डीवी करवाना है। इसलिए हमने राज्य सरकार से अनुरोध किया है कि सभी डीवी संबंधित विभाग करवाए ताकि सभी डीवी अगले तीन से चार माह में पूरी हो सके। अब बोर्ड कह रहा भाई हमारे बस की बात नहीं है, सरकार से इन्होंने बोल दिया है कि राज्य सरकार से अनुरोध किया है कि सभी डीवी संबंधित विभाग करवाएँ। ठीक है दोस्तों, अब विभागों का क्या लेना देना, देखिए A N M, G N M, C H O, ये एन एच एम की भर्तियाँ तीनों, तो एन एच एम कराए। एग्री सुपरवाइजर कृषि पर्यवेक्षक कृषि विभाग की है, जूनियर अकाउंटेंट और जो है इसका कंप्यूटर का सूचना प्रौद्योगिकी विभाग की है। तो ये जो तमाम डिपार्टमेंट्स हैं, अपने अपने डिपार्टमेंट्स जो हैं वो वेरिफिकेशन कराएँ। अब भाई साहब यहाँ पर जो मेन बात वो है, सरकार और विभागों से विमर्श चल रहा है, उम्मीद है जल्द इस विषय पर फैसला होगा। अब सरकार बात करे किससे, जो संबंधित विभाग है उनसे कि भाई आप लोग वेरिफिकेशन इन बच्चों का करवाएँ। अब दोस्तों इसमें देखिए कुल मिला के बात यह है, अब जहाँ तक मेरा अनुमान है इस ट्वीट्स को देखने के बाद और जैसा कि कयास लगाए जा रहे थे साथियों कि ये जो महीना है जुलाई वाला, आज 16 तारीख है, इस महीने में शायद ही कोई भर्ती के वेरिफिकेशन शुरू हो होंगे तो जुलाई के अंतिम सप्ताह में। किसमें? जुलाई के अंतिम सप्ताह में, क्योंकि अभी विभागों को देखिए बातचीत चल रही है, ठीक है, वजह भी बता देता हूँ। अभी विभाग और सरकार के बीच बातचीत चल रही है, इस बातचीत के बाद विभाग तैयार करेगा, अपनी तैयारी करेगा, क्योंकि विभाग भी ये तो है नहीं कि भाई साहब विभाग भी कोई कॉपी पेन लेके बैठा और संख्या गिननी है एक दो तीन चार पाँच ऐसे सौ तक, तो ऐसा भी नहीं है। अब विभागों को भी तो अपनी तैयारी करनी है कि भाई डॉक्यूमेंट कहाँ चेक करवाएंगे, कैसे करवाएंगे, व्यवस्था क्या होगी, टेंट कुर्सी मेज कहाँ से लेकर आएंगे, तो तमाम चीज़ें उनको भी, विभागों को भी करनी होंगी, उनको भी रिहर्सल करनी होगी तमाम चीज़ों के लिए, तो उनको भी टाइम चाहिए। ठीक है, मान लो जैसे कल ही कह दे सारे विभाग हाँ भाई हम करवा लेंगे, भाई करवा तो लोगे लेकिन उसके लिए इनको व्यवस्था भी तो करनी होगी ना, कहाँ कहाँ करवाने हैं, कैसे कैसे करवाने हैं, व्यवस्था क्या होगी, कौन कौन जांचेगा, किस तरीके से जांचेंगे डॉक्यूमेंट्स को, क्या क्या आगे की चीज़ें रहेंगी। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं दोस्तों इनको करने में भी टाइम लगेगा। तो कुल मिलाकर के ऐसा लग रहा है कि चाहे एएनएम हो, चाहे जीएनएम हो, चाहे CHO हो, ये तीन भर्तियां जो हैं पहले इनके वेरिफिकेशन होने, ये तो ये जुलाई के अंतिम सप्ताह से ही शुरू हो सकते हैं। ये भी सिर्फ संभावनाएं जता रहा हूँ, ठीक है, जरूरी नहीं है जुलाई के अंतिम सप्ताह से ये शुरू हो तीनों के। एग्री सुपरवाइजर, JRA और कंप्यूटर, इनके भी दोस्तों वेरिफिकेशन संबंधित विभाग कराएगा, तो इनमें भी समय लग सकता है। अब विभागों पर बात आ गई है, अब विभाग भाई तय करेंगे सरकार किस तरीके से उनको मैनेज करती है, किस तरीके से विभाग आगे वेरिफिकेशन का शेड्यूल बनाते हैं, ठीक है, तो संबंधित जो विभाग हैं अब वो तय करने जा रहे हैं। इससे पहले दोस्तों बोर्ड ने लगातार जो है ये बताया था कि वो डीवी डेट्स जल्द जारी कर देगा, और बोर्ड ने ये जो डीवी की जो डेट्स है दोस्तों, यहाँ पर बोर्ड की भी एक बड़ी गलती ये है कि कर्मचारी चयन बोर्ड भी एक महीने तक हाथ पर हाथ बांधे बैठा ही रहा, और उसके बाद जब एक महीना होने को हुआ रिजल्ट्स को, सबसे पहले एएनएम्स का रिजल्ट आया था 11 जून को, उसके बाद आया था जीएनएम वगैरह का चौदह जून को। तो एक महीने के आसपास बोर्ड बैठा रहा और उससे पहले बोर्ड ने कहा डीवी डेट फिक्स कर देंगे। ये पाँच जुलाई का ट्वीट है साथियों, कितने का है? पाँच जुलाई को बोर्ड कह रहा है कि हम अगले सप्ताह में जो है बोर्ड्स की जो डेट है, सॉरी वेरिफिकेशन की जो डेट्स है वो डिक्लेयर कर देंगे, ठीक है, पाँच अगस्त को। पाँच अगस्त के बाद भी दस दिन बीत गए, लेकिन बोर्ड्स के द्वारा डीवी की डेट डिक्लेयर नहीं की गई। तो कहीं ना कहीं बोर्ड ने जो है इन चीज़ों को पहले सोचा होता, रिजल्ट्स जारी करने से पहले या रिजल्ट्स जारी करने के तुरंत बाद सोचा होता, तो अब तक संबंधित जो विभाग हैं वो सारी की सारी रूपरेखा बना लेते और वेरिफिकेशन भी शुरू हो जाता। लेकिन दोस्तों बेरोजगारों का मसला है ना, तो हर कोई क्या है आप लोगों को परेशान करने के लिए बैठा है। हालांकि बोर्ड चेयरमैन बहुत अच्छे हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन ये जो चालीस हज़ार की जो संख्या है इनके भी तो सपने हैं, ठीक है, क्योंकि बेरोजगारों से बढ़कर हमारे लिए कोई सही नहीं है भाई। बेरोजगार सही हैं क्योंकि उन्होंने मेहनत की, अपने माँ बाप के सपनों को पूरा करने के वो लोगों ने मेहनत किया, तो उनको सबसे पहले सारी चीज़ें हक के साथ मिलनी चाहिए। ये चीज़ें पहले भी की जा सकती थी, लेकिन एक महीना गुजर गया, उसके बाद कह रहे हैं कि भाई संबंधित विभाग जो है वो वेरिफिकेशन करेंगे, ये वो करेंगे, तो चीज़ों को टालने की कोशिश है। क्या कर्मचारी चयन बोर्ड को पहले नहीं पता था कि छः भर्तियां सात भर्तियों को वेरिफिकेशन कराने हैं, चालीस हज़ार बच्चों के वेरिफिकेशन होने हैं, तो क्या संबंधित विभागों को पहले भी बातचीत हो सकती थी? लेकिन आग लगने पर कुआं खोदना फितरत है दोस्तों, ठीक है, हमारे देश की फितरत है, इसमें कोई बोर्ड की या इसी किसी की गलती नहीं है। तो आप लोग देख सकते हैं साथियों, अब जब भी होगा बोर्ड वेरिफिकेशन की डेट बोर्ड ही जारी करेगा, ठीक है ना, ये भी मान के चलो। रिजल्ट भी बोर्ड ही बनाएगा, एक गुना का वेरिफिकेशन के बाद जो एक गुना का रिजल्ट आएगा, सब कुछ बोर्ड को करना है। बाकी जो डिपार्टमेंट्स हैं दोस्तों उनको सिर्फ और सिर्फ वेरिफिकेशन कराना है, ठीक है। और बोर्ड के अकॉर्डिंग डीवी जो है अगले तीन से चार महीनों में कंप्लीट करनी है। That means दोस्तों एएनएम हो चाहे जीएनएम हो चाहे CHO हो, अब इनकी डीवी में एनएचएम को तय करना है वो कितने दिनों में डीवी कर रहा है। एनएचएम दस दिन में करता, बीस दिन में करता है, तो देखिए दस दिन में एनएचएम के भी बस की बात नहीं है कि वो डीवी कर लेगा। पानी का कोई गिलास है उसको बिखेरना नहीं है फर्श पे और फिर उसको फैलाना नहीं है कि भाई ये लो जी हो गया पूरा गीला गीला और सारी डीवी हो गई, तो ऐसा भी नहीं है। सारी चीज़ों को डॉक्यूमेंट्स को चेक करना होगा, ये भी काफ़ी लंबा समय लगने वाला है। इसमें भी छः हज़ार एन एम्स हैं और CHO हैं दस से साढ़े दस ग्यारह हज़ार के आसपास, जीएनएम के लगभग पाँच हज़ार कैंडिडेट्स हैं, ठीक है। तो इन सारे कैंडिडेट्स की डीवी करना बड़ी टेढ़ी खीर होगी एनएचएम के लिए भी। लेकिन दोस्तों आप लोग अपने डॉक्यूमेंट ठीक से रखिएगा और तमाम जो भर्तियां उनके वेरिफिकेशन के डेट संबंधित विभाग तय करेंगे, उसके बाद आप लोगों के सामने पूरी स्पष्ट पिक्चर जो है साफ होगी। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। इस जानकारी को शेयर कर दीजिएगा और ऐसी तमाम इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आप लोग वीडियो वॉच करते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, जो कि अच्छी बात नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे, हम भी आप लोगों के लिए नित नई जानकारी जो है लेकर के आते रहें। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।